सोचा मेरी मम्मी आ गई, इसलिए थोड़ा चेक करने के लिए बाहर गया था। भाई मुझे एक बात बताओ, मैं पूरी रात कल सो नहीं पाया। मैं बहुत ही कंफ्यूज हो गया हूँ इस बात इस बात को लेके कि भाई ऐसा तो क्या हो गया। भाई मैंने भाई ये हुआ, इतने दिनों से बहन जो इतना बिजी हूँ, टाइम ही नहीं मिल पा रहा है। मैंने सोचा भाई कल रात को मैंने मैं घर जा रहा था, तो मैंने ये सोचा कि यार ये बहन चोद हर रोज यार बहन चोद घर से निकलो, बहन चोद इतना बिजनेस के हेडेक लो, बहन चोद इसको फोन उसको फोन, इसका फोन आया, ये वो, इतना इतना बहन चोद बंदा है ना पागल सा हो जाता है। तो मैं हो चुका हूं, मैं कतई पागल हो चुका हूं। तो कल रात को मैंने डिसाइड किया कि भाई आज मैं घर जाता हूं, और मुझे ऐसा था मेरे दिल से, मुझे मतलब मुझे ऐसा फील हो रहा था, मुझे अंदर से ऐसा हो रहा था। मैंने सोचा कि भाई आज घर पे जाता हूं और मेरे बाप को मैं बोलता हूं कि राय साहब पूरी प्रॉपर्टी मेरे नाम कर दो। तो मैंने एक ऐसा सीन इमेजिन किया था कि मेरा बाप हाथ में शैंपेन पीते पीते सारी जायदाद मेरे नाम कर देगा और पेपर मेरे मुंह पे फेंकेगा और बोलेगा कि दफा हो जा मेरी नजरों के सामने से, आज के बाद तेरा और मेरा रिश्ता खत्म हो चुका, ये ले कुछ चंद पेपर मैंने तुझे भीख में दे दिए। मैंने बोला मेरा बाप ऐसा मुझे बोलेगा, ठीक है, मतलब कि जो अमीर लोग होते हैं वो हाथ में शैंपेन लेते लेते वो जायदाद अपने बेटे के नाम कर देते हैं और बोलते हैं कि दफा हो जाए यहां से मेरी नजरों के सामने से। मैंने सोचा मेरे साथ भी ऐसा कुछ सीन होगा, ठीक है।
भाई मैं घर पे गया, ठीक है, घर पे गया, वहाँ पे मतलब माहौल, मतलब अच्छा माहौल था। और माहौल में ऐसा हुआ कि मेरे चाचा चाची सब लोग मेरे घर पे कल रात को आए हुए थे। मैनू पता मत था, मैनू पता मत था। तो मैं किचन में गया, ठीक है, मैंने पानी वानी पिया, अपने आप को मतलब ऐसे बाप के सामने बोलने से पहले ऐसे हम लोग वार्म अप करते हैं ना, ऐसे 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 वार्म अप करते हैं ना, ऐसा मैंने वार्म अप किया किचन के अंदर। भाई मैं जैसे ही किचन से बाहर निकला और मैंने बोला, एग्जैक्टली मैंने यही डायलॉग बोला। अरे यार मैं भाई इतना भी मैं सच बोल रहा हूँ भाई, मेरे पास टाइम ही नहीं है यार। ये देखो सुबह हुई नहीं, शुरू हो गए फोन आना। बहन चोद, क्या यार मूड खराब हो जाता है। अब भी उठा हूँ भाई मैं, यह मेरा इटालियन ब्रेकफास्ट कर रहा हूँ मैं, ठीक है। और अभी तो चाय भी खत्म हुआ नहीं, अभी सावर भी नहीं लिया है और फोन आना शुरू हो गए। भोसड़ी वालों, ब्रेड के बीच में ये रोल अप करने वाली चीज है, आवाकाडो है। आवाकाडो के अंदर, चलो छोड़ो बहन चोदो, तुम्हें क्या मतलब। साले सुबह सुबह में तुम लोग चाय के साथ पोहे खाने वाले, चाय के साथ फटे समोसे खाने वाले, साले परोठे खाने वाले, तुम लोगों का क्या लौड़ा पता। हाँ भाई मैं स्टोरी पे, स्टोरी नहीं है बहन के लौड़ो, तुम्हारे माँ की छूत तुम्हारी स्टोरी। भाई कहाँ तक पहुंचा था मैं, भूल बहुत जाता हूं मैं। भाई नीचे लिखो मैं कहाँ तक पहुंचा था, भूल जाता हूं मैं। मैंने मतलब ये फोन बोना जाते हैं ना, फिर मैंने गुस्सा आ जाता है। अरे अभी रात को जाऊंगा मैनहाटन डिनर करने के लिए। भोसड़ी के अभी दो बजे है, यहाँ सावर भी नहीं लिया है मैंने।
अभी सावल लेना बाकी है माँ के लौड़ो। अभी रात को जाऊंगा मैं, डिनर का टाइम होता है रात के दस बजे। हाँ किचन में था मैं। भाई, मैं किचन में था। किचन में जाके मैंने पानी पिया। फिर वो होता है ना, बाप के सामने तुम मुंह खोलने से पहले थोड़ा सोचते हो, डरते हो, तो तुम पहले अकेले में किचन में जाके या तुम्हारे कमरे में जाके तुम ऐसे ऐसे वार्म अप करते हो पहले ऐसे ऐसे। आज तो बोल के ही रहूंगा बाप को। ऐसे होता है ना, एक फीलिंग्स होती है। भाई मैंने ऐसा वार्म अप किया, उसके बाद मैं बाहर निकला। बाहर निकलने के बाद एग्जैक्टली मैंने वही डायलॉग बोला, परफेक्टली। ना तो हिंदी की मिस्टेक, ना तो मतलब मेरी मेरी मतलब कि मैं तोतला हूं ना, तो ना तो उस टाइम पे मेरी, मेरे शब्द लड़खड़ाए। मैंने बोला, और भाई देखो सीन भी कैसा था, सीन ऐसा था, शैंपेन की जगह उनके हाथ में रेड वाइन थी, शैंपेन की जगह उनके हाथ में रेड वाइन थी, ठीक है। मैंने बोला भाई सीन तो माहौल तो परफेक्ट है, शैंपेन की जगह रेड वाइन है। मैंने बोला चला लो। मैंने जाके ही बोला, राय साहब अब टाइम आ गया है कि तुम सारी जायदाद मेरे नाम पे कर दो। भाई मेरे अंकल बैठा था, मेरी आंटी बैठी थी, मेरी माँ बैठी हुई थी। मेरा बाप सोच में पड़ गया कि ये बहन मेरी, मेरा बाप मेरी माँ के सामने देखने लगा कि ये राय साहब कौन है, राइट। भाई मेरी माँ ने बोला मुझे, मुझे क्या पता राय साहब कौन है, इसको ही पूछो। तो मेरे बाप ने मेरी माँ को ये बोला कि मैं हमेशा ही, हमेशा से कहता था कि ये मेरा लौंडा नहीं है ये, ठीक है भाई। फिर मेरी माँ ने बोला कि भाई अभी के अभी तू घर से निकल, तुझे पता नहीं है तू क्या बात कर रहा है। यार मुझे ये समझ में नहीं आ रहा है कि मेरी, मेरे बाप ने मेरी माँ के सामने देखा और ऐसा बोला कि राय साहब कौन है। पूछना तो मुझे चाहिए था ना कि राय साहब कौन है। मेरे बाप ने मेरी माँ से पूछा कि राय साहब कौन है और फिर ऐसा बोला कि ये मेरा लौंडा ही नहीं है। तो बात मेरे समझ में नहीं आई है, मतलब कि जायदाद का जटवारा, उसमें राय साहब तो वो फिल्मी कैरेक्टर है राय साहब, उसमें भी मेरी माँ के ऊपर डाउट और मुझे बोला कि मुझे पता था ये मेरा लौंडा नहीं है। मतलब समझ में नहीं आ रहा है कुछ, कंफ्यूजन सा हो रहा था मुझे। भाई सुबह के चार पांच बजे तक मैं सोचता रहा कि ये बहन का लौड़ा, ये राय साहब है कौन, जिसका नाम सुनते ही मेरे, मेरा बाप आग बबूला हो गया। ठीक है, मेरी माँ से पूछना पड़ेगा, कहीं लप्पा जप्पा तो मत चल रहा था शादी के पहले मेरी मम्मी का किसी राइब साहब के साथ। कहीं ऐसा तो मत था कि मैंने दुखती हुई रग पे, मेरे बाप की दुखती हुई रग पे मैंने हाथ रख दिया। ऐसा क्यों लग रहा है मुझे? मुझे ऐसा लग रहा है कि राय साहब का नाम सुनते ही भड़क गया वो मेरा बाप। किसको ऐड होना है? इरफान सुपारी। देखा अभी चिमट गया था मेरा। अरे आ जाओ बड़वे।